हेलो बच्चों, मैं नेहा चौधरी रसायन विज्ञान की प्रायोगिक कक्षा में आपका स्वागत करती हूँ। देखिए बच्चों, हम लोग अकार्बनिक लवणों के गुणात्मक विश्लेषण के बारे में पढ़ चुके हैं और आज हम लोग पढ़ेंगे कार्बनिक यौगिकों के क्रियात्मक समूह के परीक्षण के बारे में। यानी कोई भी जो हमें कार्बनिक यौगिक दिया जाता है उसमें किस तरीके से क्रियात्मक समूह की पहचान की जाती है उसके बारे में हम बात करेंगे और आज एक हल्का सा परिचय पढ़ेंगे। परिचय का मतलब है हम यहाँ पे समझेंगे कि किस तरीके से ये जो प्रैक्टिकल्स है, यानी कहने का मतलब है कि किस तरीके से कार्बनिक यौगिकों में क्रियात्मक समूह की पहचान की जाती है उसके बारे में एक सामान्य परिचय लेंगे और फिर इससे संबंधित प्रैक्टिकल्स के बारे में हम पढ़ेंगे। ठीक है, तो देखिए ध्यान दीजिए बच्चों, देखिए कार्बनिक यौगिकों में क्रियात्मक समूह का परीक्षण, यानी दिए गए कार्बनिक यौगिक में किस तरीके से हम क्रियात्मक समूह को पहचानते हैं। तो देखिए बच्चों, कार्बनिक यौगिकों में उपस्थित क्रियात्मक समूह के परीक्षण के लिए सबसे पहले यौगिक के निम्न भौतिक गुणों का परीक्षण किया जाता है। देखिए बच्चों, जो भी हमें कार्बनिक यौगिक दिया जाता है तो अगर हमें उसमें क्रियात्मक समूह पहचानना है तो उनसे पहले कुछ भौतिक गुणों का परीक्षण करना जरूरी है और इन भौतिक गुणों से भी हमें कई जानकारियाँ मिलती है। तो देखिए कौन कौन से भौतिक गुण हैं, समझने की कोशिश कीजिएगा बच्चों। देखिए पहला देखिए भौतिक अवस्था। देखिए बच्चों, भौतिक अवस्था का मतलब है कि जो भी हमें कार्बनिक यौगिक दिया गया है वो ठोस है, द्रव है या गैस है। और देखिए बच्चों, हम जो प्रैक्टिकल्स करते हैं उसमें हमें जो भी कार्बनिक यौगिक दिया जाता है वो या तो ठोस होता है या कैसा होता है, द्रव होता है, यानी या तो सॉलिड होगा या लिक्विड होगा। ठीक है, उसके बाद रंग, किस तरीके का उसका रंग है, गंध, उसमें कैसी गंध आ रही है। देखिए बच्चों, तीसरा भौतिक गुण क्या है कि उसमें कैसी गंध आ रही है, ये हमें पहचाननी होती है। फोर्थ देखिए प्रकृति, यानी कैसी उसकी प्रकृति है। प्रकृति से तात्पर्य है अम्लीय है, क्षारीय है, उदासीन या फिनोलिक, ये हमें पता करना होता है। आगे देखिए बच्चों, पांचवा देखिए जल में विलेयता, हमें ये पहचानना होता है कि वो जल में विलय है या नहीं। और देखिए छठा देखिए एलिफैटिक और एरोमेटिक प्रकृति। तो समझिए बच्चों, जब भी हम कार्बनिक यौगिक की बात करते हैं, उसके क्रियात्मक समूह का परीक्षण करते हैं, तो इन भौतिक गुणों के बारे में हमें जानकारी होनी चाहिए। भौतिक अवस्था से तात्पर्य है कि वो ठोस है या द्रव है, क्योंकि जो भी हमें दिया जाएगा कार्बनिक यौगिक वो या तो सॉलिड होगा या लिक्विड होगा। रंग हमें पता होना चाहिए किस तरीके का उसका कलर है, गंध हमें पता होना चाहिए। और देखिए बच्चों प्रकृति, प्रकृति का मतलब है अम्लीय है, क्षारीय है या उदासीन। और देखिए बच्चों, ये प्रकृति पहचानने के लिए हम लोग क्या करते हैं, लिटमस परीक्षण करते हैं। यानी हम लोग क्या करते हैं, हाँ, जो भी हमें लवण दिया गया है, यानी हम बोल सकते हैं जो भी हमें कार्बनिक यौगिक दिया गया है, तो हम क्या करते हैं, कार्बनिक यौगिक का जलीय विलयन बनाते हैं और उसमें हम लिटमस पेपर को डिप करके देखते हैं। अगर नीले लिटमस पेपर को डिप करके देखेंगे और नीला लिटमस अगर लाल हो जाता है तो उसकी प्रकृति कैसी होगी, अम्लीय होगी। और मान लीजिए लाल लिटमस को हम डिप कर रहे हैं और लाल लिटमस अगर नीला हो जाता है तो प्रकृति कैसी होगी, क्षारीय होगी। और देखिए बच्चों, नीला या लाल कोई सा भी हम लिटमस पेपर डिप करते हैं और किसी भी तरीके का परिवर्तन नहीं आता, यानी उसकी प्रकृति कैसी होगी, या तो उदासीन या फिनोलिक। तो इस तरीके से हम प्रकृति ज्ञात करते हैं।
जल में विलेयता, जल में विलेयता कैसे ज्ञात करते हैं? देखिए बच्चों, इसके लिए हम क्या करते हैं, जो भी कार्बनिक यौगिक है उसमें थोड़ा सा जल डाल के उसको हिलाते हैं, उससे हमें पता लग जाता है कि वो जल में कंप्लीटली सॉल्यूबल है या नहीं, यानी पूरी तरीके से विलय हो रहा है या नहीं हो रहा है। और नहीं होता है विलय तो हम हल्का सा गर्म करके देखते हैं। तो नहीं, इस तरीके से हम जल में विलेयता पता करते हैं। और देखिए बच्चों, सिक्स नंबर का है एलिफेटिक और एरोमेटिक प्रकृति। देखिए बच्चों, एलिफेटिक और एरोमेटिक प्रकृति को ज्ञात करने के लिए हम क्या करते हैं, ग्लास रोड लेते हैं और ग्लास रोड की सहायता से जो भी कार्बनिक यौगिक है उस कार्बनिक यौगिक की थोड़ी सी मात्रा को लेके हम क्या करते हैं, उसको जला के देखते हैं, ठीक है। और जब हम जलाते हैं कार्बनिक यौगिक को, अगर सिंपल मतलब जो हमारी धुआँ निकलता है, यानी बिल्कुल सफ़ेद रंग का साफ धुआँ निकलता है, कोई भी कालापन लिए हुए धुआँ नहीं होता, इसका मतलब है कि जो हमें कार्बनिक यौगिक दिया हुआ है वो कैसा है, एलिफेटिक है। और मान लीजिए बहुत डार्क काले धुएँ के साथ अगर अगर हमारा कार्बनिक यौगिक जलता है, यानी वो जो कार्बनिक यौगिक है उसकी प्रकृति कैसी है, एरोमेटिक। देखिए जो वापस ध्यान दीजिए, इसके लिए हम क्या करते हैं, कार्बनिक यौगिक को जला के देखते हैं। अगर कार्बनिक यौगिक जो हमारा है वो साफ सफ़ेद धुएँ के साथ जलता है, ज़्यादा स्मोकी धुआँ नहीं निकलता वहाँ पे, यानी वो एलिफेटिक है। कैसा है वो, एलिफेटिक। और अगर कार्बनिक यौगिक को जलाने पर वहाँ पे धुआँ निकलता है, काले धुएँ के साथ जलता है, वो इसकी एरोमेटिक प्रकृति के बारे में बताता है। तो देखिए बच्चों, ये आपको पता होना चाहिए, जब भी हम किसी भी कार्बनिक यौगिकों में क्रियात्मक समूह की पहचान करेंगे तो सबसे पहले हम इन गुणों का परीक्षण जरूर करेंगे, ठीक है। आगे देखिए, अब देखिए प्रकृति। देखिए बच्चों, प्रकृति के बारे में मैंने आपको समझा दिया है कि किस तरीके से प्रकृति के बारे में पता किया जाता है कि अम्लीय है, क्षारीय है या उदासीन। और एक बार हम वापस पढ़ लेते हैं। तो देखिए, इसमें लिटमस परीक्षण के द्वारा कार्बनिक यौगिक की प्रकृति का पता लगाया जाता है। देखिए, कार्बनिक यौगिक के विलयन में नीला लिटमस पत्र ले जाने पर लिटमस लाल हो जाता है, यानी लिटमस पत्र अगर लाल हो जाता है तो प्रकृति कैसी हो गई, अम्लीय हो गई। मैं बता चुकी हूँ आपको। आगे देखिए, कार्बनिक यौगिक के विलयन में लाल लिटमस पत्र ले जाने पर लिटमस नीला हो जाता है, प्रकृति क्षारीय। और इसी तरीके से देखिए, कार्बनिक यौगिक के विलयन में नीला या लाल लिटमस पत्र ले जाने पर कोई क्रिया नहीं होती, यानी प्रकृति क्या हो गई, उदासीन। हम इसे फिनोलिक भी कह सकते हैं। देखिए सर, और क्या बोल सकते हैं इस तरीके की प्रकृति को, फिनोलिक। ठीक है बच्चों, आई बात समझ में। अब देखिए बच्चों, तत्व का परीक्षण। तो देखिए बच्चों, अब हम तत्व के परीक्षण के बारे में बात करेंगे। देखिए बच्चों, जो कार्बनिक यौगिक होते हैं, कार्बनिक यौगिकों में कार्बन के अलावा अन्य भी तत्व होते हैं, यानी कार्बन के अलावा वहाँ हाइड्रोजन भी है, नाइट्रोजन भी हो सकता है, फास्फोरस भी हो सकता है, सल्फर भी हो सकता है। यानी कहने का मतलब है कि जो हमारा जो कार्बनिक यौगिक हमें दिया जा रहा है उसमें अन्य तत्व भी हो सकते हैं। और देखिए बच्चों, हमें जो कार्बनिक यौगिक दिए जाते हैं वो ऐसे कार्बनिक यौगिक दिए जाते हैं जिनमें कार्बन, हाइड्रोजन और इनके अलावा जो दूसरा तत्व होता है वो कौन सा होता है, नाइट्रोजन। यानी कहने का मतलब है अगर कोई भी नाइट्रोजन युक्त कार्बनिक यौगिक हमें दिया जाता है तो वहाँ पे हमें तत्व का परीक्षण भी करके देखना होता है, यानी हमें ये पता करना होता है कि वहाँ पे वास्तव में नाइट्रोजन उपस्थित है, और इसके लिए हमें क्या करना पड़ता है, नाइट्रोजन का टेस्ट वहाँ पे लगाना पड़ता है। तो देखिए ये भी आपको पता होना चाहिए कि किस तरीके से तत्व का परीक्षण किया जाता है।
तो तत्व के परीक्षण में हम बात करेंगे नाइट्रोजन के परीक्षण के बारे में। तो देखिए बच्चों समझिएगा, नाइट्रोजन तत्व का परीक्षण लेसाने परीक्षण द्वारा किया जाता है। देखिए बच्चों ये नाम आपको पता होना चाहिए, परीक्षा में पूछा जाता है लेसाने परीक्षण। ठीक है, कौन सा परीक्षण होता है नाइट्रोजन का पता लगाने के लिए? लेसाने परीक्षण। यानी जो नाइट्रोजन तत्व है जो कि हमारे कार्बनिक यौगिक में उपस्थित है, अगर हमें ये पता करना है तो हम लेसाने परीक्षण करते हैं। समझिए कैसे होता है लेसाने परीक्षण। देखिए बच्चों, एक स्वच्छ ज्वलन नली में सोडियम धातु का टुकड़ा फिल्टर पेपर से सुखा कर लेते हैं। यानी देखिए क्या होता है, एक स्वच्छ जो ज्वलन नली होती है उसमें हम क्या करते हैं, सोडियम का टुकड़ा लेते हैं। सोडियम के टुकड़े को पहले हम सुखाते हैं, फिल्टर पत्र के अंदर दबा के उसको सुखाते हैं और फिर ज्वलन नली में लेते हैं। फिर देखिए इसमें एक से दो ग्राम कार्बनिक यौगिक लेते हैं और देखिए एक दूसरी क्वथन नली को आसूत जल से आधा भर लेते हैं। क्लियर है यहाँ तक का? आगे देखिए, अब ज्वलन नली को टोंग की सहायता से पकड़कर गर्म करते हैं। देखिए बच्चों, कौन सी ज्वलन नली को, जिसमें कि हमने क्या लिया था, सोडियम का टुकड़ा लिया था ना, और उसमें हमने क्या डाला था, कार्बनिक यौगिक, तो हम उसे क्या करेंगे, गर्म करेंगे। ठीक है, तथा क्वथन नली में छोड़ देते हैं। यानी हम क्या करते हैं भाई, जो हम लोगों ने ज्वलन नली ली थी, जिस ज्वलन नली में हमने सोडियम का टुकड़ा और कार्बनिक यौगिक लिया था, उसे हम गर्म करते हैं। जैसे ही सोडियम उसमें पिघल जाएगा, भाई सोडियम धातु जो हमने लिया उसको गर्म करने में जैसे ही पिघल जाएगा, हम फटाफट उसे किस में डाल देते हैं, क्वथन नली में। जिस क्वथन नली में हमने आंसू जल लिया है उसमें ज्वलन नली को डाल देते हैं। जैसे ज्वलन नली को गर्म करके उसमें डालेंगे क्वथन नली में, ज्वलन नली टूट जाएगी, और नहीं टूटती है तो हम उसे थोड़ा सा हिला के या किसी भी चीज़ से ठोक के हम उसे तोड़ देते हैं। ठीक है, आगे देखिए, ज्वलन नली फूट जाती है। क्या होता है, मैंने बताया ना भाई, ज्वलन नली फूट जाएगी तथा संगलित पदार्थ जल में विलय हो जाता है। इस विलयन को गर्म करके छान लेते हैं। देखिए तो इस विलयन को गर्म करके छान लेते हैं और इसे ही लेसाने विलयन कहते हैं। ठीक है, लेसाने विलयन तैयार हो गया। और इस लेसाने विलयन में देखिए, इस विलयन में ही नाइट्रोजन का परीक्षण करते हैं। अब समझिए नाइट्रोजन का परीक्षण कैसे करते हैं। देखिए बच्चों, इस टेबल से आपको नाइट्रोजन का परीक्षण अच्छे से समझ में आ जाएगा कि नाइट्रोजन के परीक्षण के लिए हम क्या करते हैं। देखिए नाइट्रोजन का परीक्षण देखिए, देखिए लेसाने विलयन कितना लेंगे, एक से दो एम एल, एक से दो एम एल हम लेसाने विलयन लेंगे। उसमें एक एम एल एन ए ओ एच यानी एक एम एल हम उसमें सोडियम हाइड्रोक्साइड मिलाएंगे। देखिए तो ध्यान से देखिएगा, उसमें हम क्या मिलाते हैं, एक एम एल सोडियम हाइड्रोक्साइड और एक से दो एम एल फेरस सल्फेट का ताजा बना विलयन मिलाते हैं। हरा अवक्षेप प्राप्त होता है, यानी नाइट्रोजन उपस्थित है। क्लियर है यहाँ तक का? भाई अगर हरा अवक्षेप आता है मतलब नाइट्रोजन उपस्थित है। आगे देखिए, उक्त हरे अवक्षेप में तनु H2SO4 डालने पर, अब देखिए जो हरा अवक्षेप आया इसमें अगर हम तनु H2SO4 डालेंगे नीला विलयन प्राप्त होता है, यानी नाइट्रोजन उपस्थित है। क्लियर है? इस तरीके से हमें क्या पता लगता है, नाइट्रोजन उपस्थित है। क्लियर है? तो देखिए बच्चों, इस तरीके से हम क्या करते हैं, जो भी कार्बनिक यौगिक की हम बात कर रहे हैं तो कार्बनिक यौगिक के क्रियात्मक समूह की पहचान के दौरान हम इन भौतिक गुणों का और तत्वों का परीक्षण करते हैं। भौतिक गुणों के बारे में मैं आपको बता चुकी हूँ, यानी हम भौतिक अवस्था देखते हैं, कैसी भौतिक अवस्था है हमारे कार्बनिक यौगिक की, हम उसके रंग की बात करते हैं, गंध की बात करते हैं, प्रकृति की बात करते हैं। प्रकृति का मतलब है वो अम्लीय है, क्षारीय है या उदासीन है। उसके बाद हम बात करते हैं जल में उसकी विलेयता के बारे में, और फिर बात करते हैं उसकी एरोमेटिकता के बारे में, यानी कहने का मतलब है कि वो एरोमेटिक है या एलिफेटिक, इसके बारे में। ठीक है, और साथ ही साथ देखिए बच्चों, अगर हमें कोई ऐसा कार्बनिक यौगिक दिया जाता है जिसमें कि नाइट्रोजन उपस्थित है तो वहाँ पे हम नाइट्रोजन का परीक्षण करते हैं, जिसे कहा जाता है तत्व का परीक्षण। ठीक है, तो ये बात आपको समझ में आई होगी। और इन सब के परीक्षण के बाद, यानी इन भौतिक गुणों के परीक्षण के बाद हम क्या करते हैं, प्रत्येक जो क्रियात्मक समूह है उसका परीक्षण लगाते हैं। और देखिए बच्चों, एग्जाम में क्या होता है, हमें साफ-साफ जो भी कार्बनिक यौगिक दिया हुआ होता है तो लिखा, अगर हमें कोई अल्कोहलिक कार्बनिक यौगिक दिया हुआ है, मान लीजिए कोई ऐसा कार्बनिक यौगिक दिया हुआ है जिसमें कि अल्कोहलिक समूह उपस्थित है, तो हमें साफ-साफ ये कहा जाता है कि दिए गए कार्बनिक यौगिक में अल्कोहलिक समूह को ज्ञात कीजिए, यानी हमें सीधा-सीधा बोल दिया जाता है कि इस वाले समूह की पहचान कीजिए, यानी हमें क्या करना है, सीधा-सीधा वहाँ पे अल्कोहल का परीक्षण करना है। ठीक है, तो देखिए बच्चों, आज जो हमने ये पढ़ा भाई किस तरीके से ये स्टेप होता है, किस तरीके से कार्बनिक यौगिकों में क्रियात्मक समूह की पहचान की जाती है, ये आपको समझ में आया होगा। सबसे पहले हम भौतिक अवस्थाओं की बात करते हैं, भौतिक अवस्थाओं के परीक्षण करते हैं, पता लगाते हैं और तत्व का परीक्षण करते हैं, और उसके बाद हम क्या करते हैं, क्रियात्मक समूह का परीक्षण करते हैं। ठीक है बच्चों, तो देखिए बच्चों, अब आगे आने वाले वीडियो में हम यहाँ एक एक क्रियात्मक समूह को लेके चलेंगे, यानी प्रत्येक क्रियात्मक समूह के बारे में बात करेंगे कि क्रियात्मक समूह के लिए क्या परीक्षण लगाया जाता है, और प्रयोगशाला में भी हम इन टेस्ट को लगा के देखेंगे। ठीक है बच्चों, तो ये सामान्य परिचय आपको समझ में आया होगा, तो इससे ध्यान से पढ़िए।